एवरीवन, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। और इस वीडियो में हम 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी यूनिट मार्केटिंग फॉर मैनेजमेंट से डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं और आपने DFCCIL junior manager operations and BD में अप्लाई किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को देखने के बाद आपको जो भी लगे लाइक करना या डिसलाइक करना हो वो आप कर सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए। In which of the following types of collective bargaining one party gains at the expense of the other. ठीक है, ये देखिए कलेक्टिव बार्गेनिंग का क्वेश्चन है। यहाँ पे पूछा गया है आपसे कि इसमें क्या होता है कि एक पक्ष को दूसरे पक्ष की कीमत पर लाभ होता है। अगर हिंदी में बात करें, इंग्लिश में आप समझ गए होंगे, one party gains at the expense of the other, तो इसको कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव बार्गेनिंग। डिस्ट्रीब्यूटिव बार्गेनिंग में क्या होता है, एक दूसरे नाम से भी इसको जानते हैं, इसको कहते हैं विन लूज कंडीशन सिचुएशन। ठीक है, क्या कहते हैं दूसरा देखिए, विन लूज सिचुएशन। इसमें क्या होता है कि एक पार्टी अगर विनर होती है तो दूसरा जो है, दूसरी पार्टी अपने आप जो है वो हार जाती है। फॉर एग्जांपल के तौर पर मैं आपको बताऊं, जैसे कोई एम्प्लॉय जो है वो अपने एम्प्लॉयर से बोनस की मांग करता है। एम्प्लॉयर कह रहा है कि इस बार हमें बोनस चाहिए। अब यहाँ पे दो कंडीशन बनेंगी, या तो एम्प्लॉयर बोनस देगा, अगर बोनस दे देता है तो यहाँ पर एम्प्लॉय की एम्प्लॉय जो है विनर हो जाएगा, ठीक है। और एक दूसरी कंडीशन ये बनती है कि एम्प्लॉयर बोनस ना दे, अगर नहीं देगा बोनस तो यहाँ पर जो है एम्प्लॉयर विनर हो जाएगा। अब फॉर एग्जांपल एम्प्लॉयर ने कहा कि ठीक है हम बोनस आपको देंगे, तो यहाँ पर एम्प्लॉय विनर हो गया, तो जब एम्प्लॉय विनर हो गया तो ऑटोमेटिकली एम्प्लॉयर जो है वो लूजर हो जाएगा, लूज कर जाएगा, हार जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जब एक जीतेगा तो ऑटोमेटिकली दूसरा हार जाएगा। तो यही होता है हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव बार्गेनिंग में। अब एक और यहाँ पर दिया है इंटीग्रेटिव बार्गेनिंग, इसको भी समझ लीजिए। ये होता है win win situation, win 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 situation, इसमें दोनों की जीत होती है। फॉर एग्जाम्पल, इसी एग्जाम्पल को हम समझ लेते हैं कि जो बोनस मांग रहा था एम्प्लॉय, तो एम्प्लॉयर ने कहा, जैसे एम्प्लॉय ने कहा एम्प्लॉयर से इस बार हमको बोनस चाहिए, तो एम्प्लॉयर ने कहा एक पर्टिकुलर अमाउंट होगा ना बोनस का, तो उसने कहा ठीक है इस बार हमें टेन थाउजेंड का आप बोनस दे दीजिए। तो एम्प्लॉयर ने कहा ठीक है हम टेन थाउजेंड तो नहीं दे सकते हैं आपको बोनस के तौर पर, हम आपको एट थाउजेंड जो है प्रोवाइड कराते हैं एज बोनस। तो यहाँ पर देखिए दोनों की दोनों ही विनर हो गए। एम्प्लॉय ने कहा हमें बोनस मिल जाए, उसे बोनस मिल गया, और एम्प्लॉयर ने बोनस देना चाहा तो उसने बोनस दे दिया। तो इसी को बोलते हैं win win situation, integrative bargaining. तो इन दोनों को आपको याद रखना है, ये होता है विन लूज सिचुएशन और ये होती है विन विन सिचुएशन। तो ये क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is not one of the stages in the customer buying decision process. Customer customer buying decision process को मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, एक बार फिर मैं आपको बताता हूँ। देखिए क्या प्रोसेस होता है कस्टमर बाइंग का, जो फाइव मॉडल है डिसीजन प्रोसेस का, वो मैं बताता हूँ। पहला जो होता है, सबसे पहले क्या होता है, प्रॉब्लम रिकग्निशन, प्रॉब्लम को फाइंड किया जाता है। सेकेंड स्टेज क्या होता है, सेकेंड पे आता है इंफॉर्मेशन सर्च, इंफॉर्मेशन सर्च की जाती है। और थर्ड पे आता है evaluation of alternatives, and fourth stage is purchase, purchase decision यहाँ पे आ जाएगा। और फिफ्थ स्टेज जो लास्ट रहेगा वो रहेगा पोस्ट परचेज बिहेवियर। यही जो होता है consumer consumer buying decision process, यही होता है। आपसे इसमें पूछा क्या गया है, which is not one of the stages in the consumer consumer buying decision process. तो इसमें से कौन सा नहीं है, देखिए परचेज डिसीजन बिल्कुल होता है, पोस्ट परचेज बिल्कुल, प्रॉब्लम रिकग्निशन, ये आप देख रहे हैं ऑप्शन डी जो है इसका ऑप्शन आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये जो है कंज्यूमर बाइंग डिसीजन का प्रोसेस नहीं होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, which of the following concept is based on the development, design and implementation of marketing programs, processes and activities that recognize their breadth and interdependency. तो ये आपसे पूछा गया है, तो इसका आप डायरेक्ट आंसर लगा सकते हैं। बहुत बार इस कॉन्सेप्ट को आप सुन चुके हैं, holistic marketing concept. Holistic marketing concept क्या होता है, इसमें जो है होल बिजनेस को कंसीडर किया जाता है और डिफरेंट मार्केटिंग चैनल को एज सिस्टम कंसीडर किया जाता है होलिस्टिक मार्केटिंग कॉन्सेप्ट में। यहाँ पर चार कंपोनेंट होते हैं, मैं कई बार इस कॉन्सेप्ट को आपको बता चुका हूँ कौन से चार कंपोनेंट होते हैं। पहला होता है इंटरनल मार्केटिंग, दूसरा होता है रिलेशनशिप मार्केटिंग, तीसरा होता है integrated marketing and fourth is performance marketing. ये कंपोनेंट भी आपको याद रखने हैं, यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है। चलिए नेक्स्ट देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है the description of a products quality, features, style, brand name and packaging identifiers. तो इसके बारे में आपसे पूछा गया है। तो ये जो है एक्चुअल प्रोडक्ट के बारे में बात कर रहा है। एक्चुअल प्रोडक्ट क्या होता है, एक्चुअल प्रोडक्ट की बात करें तो it includes the basic characteristics of a product. Actual product में जो बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं प्रोडक्ट की वो इंक्लूड होती हैं, जैसा कि यहाँ पे शो हो रहा है इस क्वेश्चन में। देखिए products quality, feature, style, brand name, packaging, ये सब जो है उसकी बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, इसी को बोलते हैं एक्चुअल प्रोडक्ट। एक होता है ऑगमेंटेड प्रोडक्ट। इस ये क्या होता है, देखिए ऑगमेंटेड क्या होता है, everything that is not related to original purpose. किसी प्रोडक्ट का जो ओरिजिनल पर्पज है उससे जो भी रिलेटेड चीज़ें नहीं हैं वो आ जाती हैं ऑगमेंटेड में। फॉर एग्जांपल डिलीवरी हो गई, फाइनेंस हो गया, वारंटी हो गई, ठीक है। तो ये जो है प्रोडक्ट का जो ओरिजिनल पर्पज है उससे इनका कोई रिलेशन नहीं होता है, उनको कहते हैं ऑगमेंटेड। चलिए आगे देखिए।
अगला क्वेश्चन है, consumer protection act was initiated by. तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट जो है ये आया था former prime minister Rajiv Gandhi के दौरान 1986 में। तो ये फैक्चुअल क्वेश्चन था। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है the promotion mix of a company consists of these. तो प्रमोशन मिक्स में कंपनी किन किन चीज़ों को इंक्लूड करती है? देखिए, एडवर्टाइजिंग को, पर्सनल सेलिंग को, सेल्स प्रमोशन को, पब्लिसिटी को एंड पब्लिक रिलेशंस, इन सभी चीज़ों को कंसिस्ट करती है, इंक्लूड करती है प्रमोशन मिक्स में। तो यही इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है which method of setting advertising budget. तो एडवर्टाइजिंग बजट के जो भी मेथड है मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। पहले तो क्वेश्चन को देख लीजिए, which method of setting advertising budget is most scientific and logical. Most scientific and logical method की बात करें तो वो होता है ऑब्जेक्टिव एंड टास्क मेथड। कौन सा? Objective and task method. और मैं सभी मेथड की बात करूंगा यहाँ पर, जो भी एडवर्टाइजिंग बजट को सेट करने के जो भी मेथड हैं, एडवर्टाइजिंग बजट को डिटरमाइन के डिटरमाइनिंग के जो भी मेथड हुए हैं वो यहाँ पर आपको मैं आप बताने वाला हूँ। तो पहला मेथड मैं बता रहा हूँ, देखिए पहला मेथड क्या होता है। पहला मेथड होता है परचेज ऑफ सेल्स मेथड। क्या होता है? Purchase of sales method. इसमें क्या होता है, देखिए कोई भी कंपनी का मैनेजमेंट जो होता है वो जो एडवर्टाइजिंग बजट को सेल्स के रिगार्डिंग फिक्स करता है। फॉर एग्जांपल उसका प्रीवियस ईयर में एक पर्टिकुलर कुछ रुपए का सेल्स हुआ होगा। फॉर एग्जांपल हम मान रहे हैं सौ रुपये का उसका सेल्स हुआ है प्रीवियस ईयर में। अब वो इसी, इसी के रिगार्डिंग जो आने वाला ईयर है उसमें वो फोर फोरकास्ट कर रहा है वन ट्वेंटी रुपी का सेल्स हो जाएगा। ठीक है, एक सौ बीस रुपये का सेल्स होगा आने वाले ईयर में। तो इसी बेस पर मैनेजमेंट डिसाइड करता है कि सेल्स का, सेल्स का कोई भी particular percent, for example management में डिसाइड किया कि सेल्स का ट्वेंटी परसेंट जो है वो आप एडवर्टाइजमेंट पे एक्सपेंस कर सकते हैं। तो एक सौ बीस रुपये की सेल्स होगी और इसका ट्वेंटी परसेंट यानी कि ट्वेंटी फोर रुपीज़ को एडवर्टाइजमेंट पे एक्सपेंस करना है। ठीक है, तो यही होता है percentage of sales method. Second method देखिए, सेकेंड मेथड क्या होता है, वो होता है अफोर्डेबल मेथड। ये अफोर्डेबल मेथड नाम से क्लियर है, अफोर्डेबल मेथड होता है वो कंपनी टू कंपनी वेरी करता है, वो कितना एडवर्टाइजमेंट जो बजट है वो कितना अफोर्ड कर सकती हैं। कुछ छोटी कंपनी जो है वो कम एडवर्टाइज पर एक्सपेंस करती हैं, तो वो इस तरीके से होता है। तीसरा देखिए, तीसरा होता है competitive parity method. Competitive parity method में क्या होता है कि कोई भी कंपनी अपने एडवर्टाइजिंग बजट को सामने वाले कंपटीटर के हिसाब से, सामने वाला कंपटीटर कितना जो है बजट एलोकेट कर रहा है एडवर्टाइजमेंट के लिए, उसी बिहाफ पे अपना डिसीजन लेता है। फोर्थ मेथड की बात करें तो वो ऑब्जेक्टिव एंड टास्क मेथड, जो यहाँ पर साइंटिफिक एंड लॉजिकल होता है। इसमें क्या होता है, देखिए इसको भी समझ लीजिए, ऑब्जेक्टिव एंड टास्क मेथड में क्या होता है कि कंपनी में किसी भी ऑब्जेक्टिव को परफॉर्म करने के लिए कोई ना कोई टास्क करना पड़ेगा। आप समझ रहे हैं ना, किसी भी ऑब्जेक्टिव को, बहुत से ऑब्जेक्टिव होते हैं कंपनी के, तो उसमें किसी भी ऑब्जेक्टिव को अगर अचीव करना है तो उसके लिए कोई ना कोई टास्क परफॉर्म करना पड़ेगा, और उस टास्क को परफॉर्म करने के लिए जितनी भी कॉस्ट इनकर्ड आएगी, जितनी भी कॉस्ट इन्वॉल्व होगी उस पर्टिकुलर टास्क को परफॉर्म करने के लिए, उसी को बोलते हैं, उसी से जो है हम डिसाइड कर लेंगे एडवर्टाइजिंग बजट। तो यही होता है objecting, objective and task method. ठीक है, तो ये सब हमने आपको बता दिए, percentage of sales, objective and task, competitive parity, all Q N afford, all you can afford. ठीक है, तो ये सभी मेथड हैं एडवर्टाइजिंग बजट को डिटरमाइन करने के। चलिए आगे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in consumers way share a strong need that can not be satisfied by an existing product. तो कंज्यूमर की ऐसी, ऐसी कुछ नीड्स होती हैं जिनको सेटिस्फाई नहीं किया जा सकता है, तो उनको लेटेंट डिमांड कहते हैं। ठीक है, लेटेंट डिमांड। तो यहाँ पे मैं आपको जितनी भी टाइप की डिमांड होती हैं वो सभी मैं बताने वाला हूँ। तो समझ लीजिए, देखिए निगेटिव डिमांड यहाँ पर बोला गया, तो निगेटिव डिमांड क्या होती है, when a product is disliked by all its target customer. जब किसी ऑर्गेनाइजेशन के जित-, जो भी टारगेट कस्टमर है पर्टिकुलर प्रोडक्ट के, वो सभी डिसलाइक कर देते हैं उस प्रोडक्ट को, तो उसको बोलते हैं निगेटिव डिमांड। देखिए कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं वो डायरेक्ट आप उसके नाम से उस चीज़ को रिलेट कर सकते हैं। तो वैसे मैं यहाँ इस तरीके के क्वेश्चंस को इंक्लूड नहीं करता हूँ कि ये कॉमन सेंस के क्वेश्चन है। देखिए निगेटिव डिमांड से आप क्या आइडिया लगाएंगे, यही लगाएंगे कि प्रोडक्ट को डिसलाइक कर दिया गया है जो भी उसका टारगेट कस्टमर है। ठीक है, और लेटेंट डिमांड जिस डिमांड को सेटिस्फाई नहीं किया जा सकता है। डिक्लाइनिंग डिमांड, देखिए नाम से आप इसको आइडिया लगा सकते हैं। डिक्लाइनिंग डिमांड का मतलब हो गया demand is declining with time, time के साथ जो है डिमांड डिक्लाइनिंग कर रही है। इरेगुलर, ए इरेगुलर डिमांड क्या होती है, देखिए इसको प्रोनाउंस करने में थोड़ा मैं नहीं कर पा रहा हूँ, फिर भी आप समझ रहे हैं ना। इरेगुलर डिमांड क्या होती है इसको भी आप डायरेक्ट समझ सकते हैं, जो रेगुलर ना हो, सीजनल हो, समझ रहे हैं ना, जो सीजनल किसी पर्टिकुलर बहुत से ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जो सिर्फ गर्मियों में बिकते हैं, कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जो सिर्फ सर्दियों में बिकते हैं, तो उनकी डिमांड जो है इरेगुलर होती है। ठीक है, रेगुलर नहीं होती है। चलिए और कुछ डिमांड हो गई, जैसे मैं और बता देता हूँ इसके अलावा भी आपको। देखिए एक होती है अनहोलसम डिमांड, अनहोलसम ये भी एक तरीके से निगेटिव डिमांड हो, होती है, इसमें भी प्रोडक्ट को डिसलाइक कर दिया जाता है टारगेट कस्टमर के द्वारा। ठीक है, नॉन एग्जिस्टिंग डिमांड का मतलब क्या होता है, देखिए इसको भी समझ लीजिए।
नॉन एग्जिस्टिंग डिमांड, ये देखिए कब एराइज होती है नॉन एग्जिस्टिंग डिमांड, जब मार्केटिंग स्ट्रेटजी जो है, मार्केटिंग जो रिसर्च किया गया है वो प्रॉपर वे में अगर नहीं किया जाता है तो वहाँ पर ये नॉन एग्जिस्टिंग डिमांड एराइज हो जाती है। इसमें मार्केटर क्या सोचता है, मार्केटर ये सोचता है कि एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट की डिमांड बहुत ज़्यादा है, वो मार्केटिंग रिसर्च से ये पता चलता है, लेकिन वो पर, वो एक प्रॉपर वे में मार्केटिंग रिसर्च नहीं करता है। बाद में जब प्रोडक्ट को रिलीज किया जाता है तब पता चलता है कि उस प्रोडक्ट की मार्केट में डिमांड है ही नहीं, समझ रहे हैं ना। तो इसी को बोलते हैं नॉन एग्जिस्टिंग डिमांड। तो यही कुछ डिमांड होती हैं, जैसे फुल डिमांड हो गई, उसको क्या बोलते हैं, फुल डिमांड में जो है सप्लाई डिमांड के इक्वल हो जाती है। Over full demand, over full demand में क्या होता है, डिमांड मोर देन हो जाती है मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी से। किसी पर्टिकुलर प्लांट की कैपेसिटी है 100 प्रोडक्ट बनाने की, लेकिन मार्केट में डिमांड है 120 प्रोडक्ट की, तो इसको बोलते हैं ओवर फुल डिमांड। तो ये सभी डिमांड के टाइप हैं, मैंने आपको बता दिए। चलिए आगे देखिए, in more customers would like to buy the product than can be satisfied. तो इसको देखिए, अभी मैं बता चुका हूँ, ओवर फुल डिमांड में यही होता है कि प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग उतना नहीं हो पाता है जितना मार्केट में उसका डिमांड है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है the four P's represent the seller's view of the marketing tools available for influencing buyers. From a buyer's point of view, each marketing tool is designed to deliver a customer benefit. Robert Lutherborn suggested that the seller's four P's correspondent to the customer's four C. ये जो साइंटिस्ट थे इनके अनुसार इन्होंने बताया था कि फोर पी के करस्पॉन्ड में जो फोर सी होते हैं वो आपसे पूछे गए हैं, तो वो आप डायरेक्ट लगा दें customer solution, customer cost, convenience and communication. ठीक है, चलिए आगे क्या बोला गया है, which one of the step is not included under the step of marketing programming process. तो मार्केटिंग प्रोग्रामिंग प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पर developing the marketing mix, selection of market target and setting objectives, ये सभी स्टेप्स जो हैं इंक्लूड होती हैं मार्केटिंग प्रोग्रामिंग प्रोसेस से, एक्सेप्ट इसके, ये जो है इसमें इंक्लूड नहीं होता है। अगर मार्केटिंग प्रोग्रामिंग प्रोसेस को ध्यान से देखा जाए तो इसमें ये तीनों होती हैं उसमें इंक्लूड। चलिए आगे क्या बोला है, which is the factor of pricing decisions. Pricing decisions के फैक्टर देख लीजिए, economic and political environment of the country, बिल्कुल प्राइसिंग डिसीजंस को ये इफेक्ट करेगा, ट्रेड ट्रेडिशंस इफेक्ट करेगा, कंपटीशंस भी इफेक्ट करेगी प्राइसिंग डिसीजन को। ऑल ऑफ these इसका आंसर हो जाएगा। प्राइसिंग डिसीजन की बात की गई है तो मैं इस यहाँ पर आपको बता देगा हूँ, प्राइसिंग डिसीजन के कुछ मेथड होते हैं। एक तो होते हैं cost based method. Cost based method में कॉस्ट बेस्ड जो प्राइसिंग मेथड होते हैं वहाँ पर आप पढ़ते हैं markup pricing, absorb, absorption cost pricing, इसको शॉर्ट में एसीपी बोलते हैं।
Target rate of return pricing, marginal cost pricing, ये जो है आप कॉस्ट बेस्ड प्राइसिंग मेथड में प्राइसिंग मेथड्स को पढ़ते हैं। एक सेकेंड होता है demand based pricing. Demand based pricing में आप तीन मेथड्स को पढ़ते हैं। पहला होता है what the traffic can bear pricing, तो ये नाम से आप इसको देख सकते हैं, what the traffic can bear pricing, यानी कि ये जो प्राइसिंग स्ट्रेटजी है ये ज़्यादातर मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां और रिटेलर कंपनियां इसको फॉलो फॉलो करती हैं। वो इस बेस पर अपने प्राइस को डिसाइड करती हैं कि कितना ट्रैफिक आ रहा है एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट को बाय करने के लिए। सेकेंड हो जाता है स्किमिंग प्राइसिंग और थर्ड होता है पेनिट्रेशन प्राइसिंग। ये डिमांड बेस्ड प्राइसिंग मेथड्स हैं। स्किमिंग प्राइसिंग को मैं कई बार बता चुका हूँ। इसमें जो है इनिशियली प्रोडक्ट की जो कॉस्ट है वो जो है हाई रखी जाती है, किसमें, स्किमिंग प्राइसिंग में, और लग्जरी जो गुड्स होते हैं उनमें ये अप्लाई होती है स्किमिंग प्राइसिंग। पेनिट्रेशन प्राइसिंग में इनिशियली प्रोडक्ट की कॉस्ट लो रखी जाती है। इनका ये मानना होता है कि ये मार्केटिंग रिसर्च के द्वारा इन्हें पता चलता है कि हमारा प्रोडक्ट बहुत बड़ी मात्रा में लोगों के द्वारा सब्सक्राइब किया जाएगा, ठीक है, तो इसीलिए ये इनिशियली लो प्राइस के द्वारा मार्केट में एंटर करते हैं, उसके बाद धीरे धीरे अपने जो प्रोडक्ट के प्राइस को इंक्रीज़ करते हैं। कई बार मैं बता चुका हूँ इन चीज़ों को, आपको ये चीज़ें पता चल गई होंगी। चलिए आगे देखिए, तो यही हमारे ट्वेल्व इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे मार्केटिंग फॉर मैनेजमेंट के। तो कैसा लगा वीडियो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं। Thank you.